आजकल के लाइफस्टाइल में hair fall को कंट्रोल करना कितना ज़्यादा मुश्किल है ना? आपको भी यही लगता होगा, लेकिन इतना ज़्यादा मुश्किल नहीं है। बस कुछ रीज़न्स है, कुछ फैक्टर्स है जिन्हें आपको जानने की ज़रूरत है। कुछ इंटरनल फैक्टर होते हैं जैसे diet, hair care, stress, nutrition, जो पूरा पूरा आपके कंट्रोल में होता है, जिन्हें आप चेंज कर सकते हैं। कुछ एक्सटर्नल फैक्टर्स होते हैं जैसे पॉल्यूशन, वेदर, एनवायरनमेंट, जिन्हें आप चेंज तो नहीं कर सकते लेकिन उन पर पूरा पूरा कंट्रोल ज़रूर कर सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है और आपको बहुत अच्छी जानकारी मिलने वाली है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। Hey guys, welcome back to another very useful video on my channel. So guys, आज के इस वीडियो में हम अमेजिंग सी बातें जानने वाले हैं। सबसे पहले मैं कुछ इंटरनल फैक्टर्स के बारे में बात करूंगी। सबसे पहला फैक्टर होता है हेयर केयर। गाइज, हम लोग अपने बालों को उतना टाइम नहीं दे पाते जितना उनको ज़रूरत होती है। हेयर केयर के लिए आपको बहुत ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है, बस आप डेली के 10 मिनट देकर भी अपने hair fall को कंट्रोल कर सकते हैं। सबसे पहले आप मॉर्निंग में अपने बालों को अच्छे से डिटेंगल करें और डिटेंगल करने के साथ साथ जब आप कोम करते हैं तो उसे 20 टू 30 टाइम अपने स्कैल्प पर कोम करें, जिससे आपके स्कैल्प में ब्लड का फ्लो इंक्रीज़ हो जाएगा और उसके बाद आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। अब आ जाते हैं नाइट में। तो नाइट में भी जब आप सोने वाले हो उससे पहले अपने बालों को फिंगर की हेल्प से डिटेंगल कर लेंगे। फिंगर की हेल्प से डिटेंगल करने के बाद आपको फिंगर की हेल्प से अपने स्कैल्प में मसाज करनी है, जिससे अगेन आपके स्कैल्प में ब्लड का फ्लो इंक्रीज हो जाएगा, जिससे हेयर ग्रोथ प्रमोट हो जाएगी। उसके बाद आपको लूज ब्रेड बना लेनी है और सो जाना है। बस इतना ही आप अपनी लाइफस्टाइल में ऐड कर लेंगे तो भी आपका hair fall काफ़ी हद तक रिड्यूस हो जाएगा। अब बात करते हैं सेकंड फैक्टर के बारे में, वो है स्ट्रेस। जब आपका hair fall होने लगता है, फैक्टर वन स्टार्ट होता है, तब ऑटोमेटिकली फैक्टर टू अपने आप स्टार्ट हो जाता है। जब किसी भी गर्ल का hair fall होता है तो वो बहुत ज़्यादा टेंशन में आ जाते हैं कि इसे कैसे कम किया जाए। तो अगर आप फर्स्ट वाले फैक्टर को कंट्रोल में कर सकते हैं तो सेकंड वाला अपने आप ही कंट्रोल हो जाएगा। अब बात करते हैं थर्ड फैक्टर की, वो है न्यूट्रिशन। अच्छा खाना खाओ, हेल्दी खाना खाओ, घर का बना खाना खाओ। अगर आप वेजिटेरियन हो तो आप दाल खा सकते हैं, दूध, दही, पनीर खा सकते हैं। जो स्वीट पोटैटो यानी शकरकंदी होती है, मुझे नहीं पता आपके वहाँ पर क्या बोलते हैं, वो स्वीट पोटैटो खा सकते हैं। पीनट्स यानी मूंगफलियाँ भी बहुत अच्छी सोर्स होती है बायोटिन की, और बायोटिन हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो अगर आप वेजिटेरियन हैं तो इन सब चीज़ों को खा सकते हैं। अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो आप एग खा सकते हैं, चिकन, मटन, फ़िश खा सकते हैं। ये भी बहुत अच्छे न्यूट्रिशन से भरपूर होते हैं, तो आप इन पर जा सकते हैं।
अब बात करते हैं एक्सटर्नल फैक्टर के बारे में। देखो, इनको आप और मैं तो क्या कोई भी चेंज नहीं कर सकता, लेकिन इनसे हम अपने बालों को पूरी पूरी तरह से प्रोटेक्ट ज़रूर कर सकते हैं। वो कैसे? देखो, मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ, उससे आपको बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा। जैसे मानसून सीज़न स्टार्ट होता है, तब उस टाइम पे hair fall बहुत ज़्यादा हो जाता है और तब आप hair fall के लिए रेमेडी यूज़ करें तो आप मानसून को भी टारगेट कर लोगे। अब जैसे विंटर स्टार्ट हो चुकी है, विंटर में डैंड्रफ हर किसी को हो जाता है, तो आप विंटर्स में डैंड्रफ के लिए रेमेडी यूज़ करो तो आप विंटर को भी अपने कंट्रोल में कर सकते हो। आप इस तरीके से remedies को यूज़ करो, अपने hair केयर रूटीन में इन चीज़ों को ऐड करो तो आप वेदर को भी अपने कंट्रोल में कर सकते हो, उनसे भी आपके hair fall कम हो जाता है। एक्सटर्नल फैक्टर में दूसरा नंबर आता है एनवायरनमेंट का। देखो, एनवायरनमेंट भी हमारे कंट्रोल में नहीं होता है, लेकिन उनसे बचने के लिए हम पहले ही बहुत कुछ करते हैं। जैसे हम धूप से बचने के लिए अपने फेस को कवर करते हैं, तो आपको उसी टाइम अपने बालों को भी कवर कर लेना चाहिए, क्योंकि सन से जो यूवी रेस निकलती है उनसे हमारे बाल बहुत ही ज़्यादा डैमेज हो जाते हैं। जो बालों की ऊपरी लेयर होती है वो काफ़ी डैमेज होती है और जिसे स्प्लिट एंड्स और ड्राई बालों की समस्या बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो आपको अपने बालों को धूल मिट्टी से बचाना चाहिए, सन से प्रोटेक्ट करना चाहिए। ये आपके इन्वायरमेंटल फैक्टर्स हो चुके हैं। I hope आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आई है। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे। अगर आपको ऐसी और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो कमेंट ज़रूर करना, मैं ऐसी ही वीडियोज़ लाती रहूँगी और आपके लिए बहुत ज़्यादा वो यूज़फुल होती रहेंगी। तो थैंक यू सो मच.